जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, ये तीन काम अपनी पूजा में करने से माता काली आपको दर्शन देने लगती है, वो भी स्वयं अपने ही रूप में। जी हाँ भक्तों, मैं आज आपको तीन कार्य बताने जा रही हूँ जो काली माता के अनेक देवी देवता के भक्तों को अपनी पूजा पाठ के समय इस कार्य को ज़रूर करना चाहिए। यदि आप इस कार्य को करते हैं अपनी पूजा पाठ में तो आपको दिखा भी होगा कि माता आपको प्रतिदिन अपने रूप में दर्शन देने लगती है। अब जो जो लोगों को माता काली के दर्शन नहीं होते हैं, जिनको पूजा पाठ करते करते काफ़ी समय हो गया है, उन्होंने गुरु भी बना लिया है, लेकिन अभी तक उनको माता के दर्शन नहीं हुए हैं उनके रूप में। उनके रूप की बात तो बहुत दूर की, एक कन्या रूप में ही माता नहीं दिखाई दी है। तो ये वीडियो भी आप लोगों के लिए होने वाली है। इस वीडियो में मैं आप लोगों को तीन ऐसे काम बताने जा रही हूँ जो अनेक देवी के और देवता के भक्तों को ज़रूर अपनी पूजा पाठ में करनी चाहिए। यदि अपनी पूजा में आप ये तीन काम करना जल्द से जल्द शुरू करेंगे तो आपको प्रतिदिन डेली माँ काली के, आपके देवी देवता के दर्शन खुद होने लगेंगे जब आप ये चीज़ें करना शुरू करेंगे। और वो भी दर्शन आपको उनके रूप में होंगे, जो रूप आप उनकी मूर्तियों में, तस्वीरों में देखते हैं, वही रूप में आपको आपके देवी देवता दिखे करेंगे। तो मैं आपको पूरी जानकारी के साथ इस वीडियो में बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। क्योंकि भक्तों, ये वीडियो आपके काम की होने वाली है और इसको आपको लास्ट तक देखना है, तभी आपको पता चलेगा कि माता काली के स्वयं रूप में दर्शन करने हों तो क्या कार्य हमें करने चाहिए। पहला कार्य बताने जा रही हूँ, ध्यान से सुने। जब आप सुबह उठते हैं पूजा पाठ के लिए तो आपको डायरेक्ट अपने घर में पूजा पाठ नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले आपको अपनी देवी देवताओं को स्नान कराना चाहिए। और स्नान कैसे कराते हैं, चाहे आप काली माँ की पूजा करो, किसी भी देवी देवता की करो, उससे पूजा पाठ करने से पहले उनको स्नान कराओ। स्नान कैसे कराएंगे, एक लोटा लेंगे, पानी भरेंगे, एक दो बूंद उसमें सरसों के तेल की डालेंगे, थोड़ा सा गंगा जल डालेंगे और एक एक करके अपने सभी देवी देवता को स्नान कराएंगे। सबसे पहले लोटे का जल आप सूर्य देव को चढ़ाएंगे, उसके बाद महादेव को चढ़ाएंगे, उसके बाद माता काली को चढ़ाएंगे और उसके बाद फिर जो भी आपके घर के देवी देवता है, कुल देवी देवता, उन सभी को एक एक करके आपको स्नान कराना है। एक एक लोटा पानी का अपनी छत पे जाके सूर्य देव के सामने चढ़ा देना है नाम लेके, ठीक है। ये पहला काम है जो सभी भक्तों को करना चाहिए। कुछ कुछ भक्त क्या करते हैं, सुबह उठते हैं डायरेक्ट अपने घर में स्नान करके पूजा पाठ करने लग जाते हैं, जिससे कि उनको देवी देवता के ज़रा से भी दर्शन नहीं होता हो पाते हैं।
अब दूसरा जो मैं काम बताने जा रही हूँ उसे भी ध्यान से सुन लें। पूजा पाठ करते हैं तो एक दिन में 108 बार किसी भी मंत्र को ज़रूर जपें। चाहे काली माता की करते तो माँ काली के बीज मंत्र को जपें, चाहे आप किसी और देवी देवता की करते तो आप अपने देवी देवता के मंत्र को जपें, लेकिन एक माला अपने मंत्र की ज़रूर जपें, चाहे सुबह के समय जपे, चाहे शाम के समय जपे, चाहे रात्रि बारह बजे में जपे। 108 बार आपको एक मंत्र को रोज़ाना प्रतिदिन ज़रूर जपना चाहिए, तभी आपको आपके देवी देवता के स्वयं रूप में दर्शन हो पाते हैं। मैंने माता काली के साक्षात रूप में दर्शन किए हैं और मैं माँ काली के ओम क्रीम कालिकाय नमः मंत्र का जाप रोज़ाना करती थी। तो आप भी जो मंत्र के जाप करेंगे उससे ही आपको शक्ति मिलेगी और उससे ही आपको दर्शन होने शुरू हो जाएंगे। अब मैं जो तीसरा काम बताने जा रही हूँ इसे भी ध्यान से सुन लें, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप भक्ति करने वाले इंसान हैं तो इन बातों को जान लो, अपने मन में रख लो कि हाँ मुझे इस कार्य को करना है। अगर मैं अपनी आज गलती सुधारूंगा तो कल मुझे उसका फल मिलेगा। अगर गलती नहीं सुधारोगे तो इसमें आपका नुकसान ही होता रहेगा। कभी भी आपको किसी चीज़ का, भक्ति का, पूजा पाठ, मंत्र जाप का फल नहीं मिलने वाला। तीसरा कार्य ये होता है, जैसे मान लीजिए आप अपने घर में अपने देवी देवता को किसी भी चीज़ का भोग लगाते हैं, चाहे सुबह लगाएं चाहे शाम को लगाएं, कभी भी लगाएं, तो जिस समय आप अपने देवी देवता को भोग लगाते हैं, चाहे लौंग बतासे का लगाओ, चाहे मीठे पान का, किसी भी चीज़ का लगाओ, लेकिन आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए, सबसे पहले जब आप उन्हें भोग लगा देते हैं तो भोग लगा के तुरंत आपको उसको प्रसाद को नहीं खाना चाहिए। आपको क्या करना चाहिए, जैसे आपने भोग लगा दिया, ठीक है, भोग लगा के अब जो भी चीज़ आप चढ़ा रहे हो उसमें से थोड़ी सी चीज़ आप लेके चौराहे पे रख के आओ। कोई भी देवी देवता हो उसके नाम से आपको चौराहे पे रख कर आना चाहिए, क्योंकि देवी देवता का वास चौराहे पर ही होता है। और आप चौराहे पे रख के आएंगे तो आपका जो भी भोग प्रसाद है वो आपके देवी देवता तक स्वयं पहुँचेगा, और जब पहुँचेगा तो आपके देवी देवता आपको अपने रूप में दिखने लगेंगे, आपको रोज़ाना उनके दर्शन होते रहेंगे। तो मैंने जो तीन कार्य बताए हैं इस पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना, और जो जो लोग दर्शन करना चाहते हैं माँ काली का या अपने देवी देवता का, तो वो ये तीन कार्य करना जल्द से जल्द शुरू कर दें। और एक दो दिन में ही हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ आपको, आपके देवी देवता के दर्शन होने शुरू हो जाएंगे, वो भी उनके रूप में। तो चलिए भक्तों, हम मिलते हैं फिर से आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें। खुश रहें आप और आपका परिवार।